Hello and welcome you all, मैं हूँ धननजय साल 2015 से कैनेडा में किसी की तरक्की हुई हो या ना लेकिन उन सभी ग्रुप्स की खूब तरक्की हुई है जो किसी भी तरीके से एंटी इंडिया मुव्मेंट में वो पार्टिसिपेट करते हैं और ये सारा कुछ हुआ है अंडर जस्टिन टूडो के सूपर वीजन में और अगर हमें ये लगता है कि ये खालिस्तानी सिर्फ हिंदूों को टार्गेट करते हैं तो आप बिलकुल भी गलत हैं इन खालिस्तानीों के लिए वो सभी कोई दुश्मन हैं जो किसी भी तरीके से एंटी इंडिया मुव्मेंट में पार्टिसिपेट नहीं करते हैं और अगर हम खास करके बात करें तो बीते 10-12 सालों में हिंदू टेंपल्स के उपर इतने बार अटैक हो चुके हैं कि शायद आप गिंते गिंते काउंटिंग भी भूल जाएंगे 3 नवेंबर को जो घटना रिपोर्ट की गई है इसके इसाब से कम से कम दो जगों पे ये खालिस्तानी बहुत ही प्लैन तरीके से हिंदू टेंपल्स के आज पास जाते हैं और वहाँ पे जो लोंग रहते हैं उन पे ये अटैक्स करते हैं एक तो जो सबसे पहला नाम आ रहा है वो ब्रैम्टन का आ रहा है और दूसरा आ रहा सुरे का और ऐसा नहीं है कि इनका जो मूव्मेंट होता है वो कोई रात के अंधेरे में होता है बलकि ये दिन के उजाले में इन खालिस्तानियों का movement होता है और इनका जो confidence बढ़ा है वो इसलिए बढ़ा है क्यूंकि बीते खास करके 5 सालों में जिस तरीके से free hand दिया गया है जस्टिन टूडो के द्वारा वो शायद इस बात को नहीं समझ पा रहे हैं कि अगर किसी भी त द्वारा support की जारी है तो इसी लिए भी जस्टिन टूडो के अंडर में ये सारे जो खालिस्तानी से उनका बहुत ही अच्छे तरीके से development हुआ है शौकिंग बात शायद ये नहीं है कि खालिस्तानियों ने या anti-india elements ने श्रधालगों के उपर attack किया लेकिन जो सबसे disturbing support करते हैं और इनके लिए जो सबसे prime agenda रहे गया है आज के date में वो यही है कि ये किसी भी तरीके से Canada के prime minister वो बने रहे है इन फैक्ट अगर आप बात करेंगे तो जो पुलिस के दुवारा FIR दर्श किया गया है वहाँ पे भी किसी भी तरीके से word खालिस्तानी का mention नहीं किया है बलकि वहाँ पे सिर्फ word protest या कुछ एक group जैसा word को mention किया गया है तो कहने का मतलब है कि अगर किसी भी तरीके से Canada पुलिस शुरुआत के दिनों से ही अगर observation या जो FIR वगेरा होता है इसको अगर वो कमजोर तरीके से लिखेंगे या mention करेंगे तो जो case बनेगा वो भी काफ और तरीके का इस्तिमाल करके आप खालिस्तानियों को support करते हैं और इसके बाद बहुत सारे ऐसे independent videos हमारे सामने आये जहां पे देख के ऐसा लग रहा कि जो Canada पुलिस है वो जो खालिस्तानी से उनको रोक नहीं रहे हैं उनको मार के वहां से नहीं भगा रहे हैं बलकि वैसे लोगों को target किया जा रहा है in fact बच्चों और महिलाओं को भी target किया जा रहा है जो मंदिर के अंदर जा रहे हैं तो ये सारे जो घटना अगर आप सिर्फ महस सुनेंगे तो शायद सुनके इतना impact create ना करें लेकिन जब आप इस चीज़ को बहुत ही practical तोर पे observe करने का प्रया सकते हैं कि एक video हमारे सामने है जहां पे कुछ लोग जो खालिस्तानी flags हैं उसको जमीन पे fake के protest कर रहे हैं लेकिन जो police officers हैं वो उस flag को या खालिस्तानी flag जो है उसको बचा रहे हैं तो यहां पे जो post किया गया है उसके हिसाब से in fact जो Daniel Broadman है ये एक journalist हैं तो इनका कहना है कि आप बहुत ही असानी से Canada के flag को आप जला सकते हैं इसराइली flag को जला सकते हैं इंडियन flag को जला सकते हैं लेकिन अगर किसी भी तरीके से Canada police के सामने आप खालिस्तानी flag को जलाते हैं तो ये चीज़ एकसेप नहीं होता है Canada police के द्वारा तो यहां पे भी कहने के जरूवत न कि आज के डेट में किस तरीके से Canada पुलिस खालिस्तानियों के लिए काम कर रहे हैं तो इन सब चीजों को अगर आप देखेंगे तो आपको बहुती साफ तरीके से समझ में आ जाएगा कि आज के डेट में Canada क्यों एक safe haven बना हुआ है anti-India elements के लिए और जो तीन तारीकों हिंदू टेंपल्स के आज पास जो attack किये गए खालिस्तानियों के दुआरा ऐसा नहीं है कि उस वक्त सिर्फ हिंदू ही उस मंदिर के प्रमाइसेस में available थें बलकि इंडियन काउंसलेट के दुआरा वहाँ पे counselor camp को लगाया गया था इसका मतलब ये होता है कि वैसे सभी इंडियन जिनके पास आज के डेट में Canadian citizenship नहीं है वो अपने document को वहाँ पी जाके verify करवाएंगे और किसी भी तरीके से अगर उनका कोई भी document अगर lapse हो गया है तो जो हमारे government के representative है वो उसी इसाब से उनको guide करेंगे तो जब आप किसी भी देश में रहे रहे हैं तो आपके पास valid documents होने चाहिए अगर आप इस photo को बहुत ही God से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि हर एक बुजर्ग के साथ आपको एक youngster देखने को मिलेंगे और साथ में आपको ऐसे नहीं आपको multiple ऐसे आपको photos वीडियोस दिख जाएंगे जहां पर आप साफ देख सकते हैं कि जो majority ओफ लोग हिंदू टेंपल में उस दिन थें वो सिख थें तो again किसी भी तरीके से अगर हमारे बीच में किसी को ये लगता है कि ये जो खालिस्तानी सें ये कोई सिख का या इनको बहुत फर्क पड़ता है religion सिख से तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है ये लोग बहुत ही well funded है चाइना और पाकिस्तान के द्वारा और जब भी कोई अच्छा काम होता है तो ये लोग किसी न किसी तरीके का disruption को पैदा करते हैं अगर आप politics को बहुत closely monitor करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि जो groups वगेरा होते हैं वो religion के इस्तेमाल सिर्फ और सिर्फ अपने personal benefit के लिए करते हैं तो अगर किसी भी तरीके से ये जो 3-4% anti-India elements Canada में रह रहे हैं अगर ये लोग किसी भी तरीके से कुछ करते हैं तो जो हिंदू और सिख जो Canada में रह रहे हैं उनके बीच में आपस में एक खटास या एक differences create होगा तो इन्ही सब चीज़ों को देखते हुए जो हिंदू और सिख ग्रूप Canada में रह रहे हैं वो एक joint resolution पास करते हैं जहां पे वो complete तरीके से खालिस्तानीज और टूडों के against में अपनी बयान को रखते हैं तो यहां से भी साफ हो जाता है कि किसी भी तरीके से जो खालिस्तानीज है इनका religion से कोई तालुक नहीं है यह simply अपने personal agenda को push कर रहे हैं और साथ में हमारे सामने कुछ ऐसे भी police officers आएं जो खालिस्तानीज को support कर रहे हैं तो जैसे ही यह सारे news videos के form में या pictures के form में आते हैं तो वैसे ही government of Canada को बस दिखाने के लिए कुछ actions लेने होते हैं तो यह सारे जो 3-4 police officers होते इनको suspend कर दिया गया और जब पिछले साल हर्दीब सिंग निजर का assassination किया गया था तो बढ़ चाड़कर government of India और हमारे agents को कसूर वार ठहराया गया था लेकिन उस वक्त भी बहुत सारे ऐसे independent reports आ रहे थे जहां पे बताया जा रहा था कि हर्दीब सिंग निजर के बहुत सारे आपके illegal activities थें और ये लोग अपने illegal activities को छुबाने के लिए जो गुरुद्वारा होता है या religion होता है उसका इस्तिमाल करता है तो मेजरली यही देखा जाता है कि किसी भी पुराने या famous जो गुरुद्वारे होते हैं वहाँ पे post होते हैं तो उस post के लिए भी आपको चुनाव लड़ने होते हैं तो किसी भी तरीके से अगर आप किसी भी religious place का एक strong position को hold करते हैं तो by default आपके पास power transfer हो जाता है तो यहाँ पे जो समझने वाली बात है वो यह है कि जो खालिस्तानी से उनका किसी भी तरीके से भारत के साथ कोई संबंध नहीं है बलकि यह लों religion का इस्तेमाल कर रहे हैं और हर वो possibly मुमकिम प्रयास कर रहे हैं जिससे कि वो भारत को नुकसान पहुँचा सके I hope that you like the video अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा मैं चाहूंगा कि आप मुझे email करके बताएं See you in the next video, have a wonderful day Thank you, take care, goodbye